सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एक बहुत ही बेहतरीन दस्त की दवा लेकर आए हैं जो कि ख़ास तौर से छोटे बच्चों के लिए है और इसमें दस्त के साथ उनकी गैस की तमाम तरह की समस्याओं को दूर करने में काफ़ी मदद करता है ये दवा। तो इसलिए इस वीडियो पे शुरू से अंत तक बने रहें और इस वीडियो का फ़ायदा उठाएं। जैसे कि स्क्रीन पे आपको Oflodoc M Suspension का एक पैक दिख रहा है जो कि Morepen Laboratories ltd company द्वारा बनाया जाता है ये प्रोडक्ट, और कुछ इस तरह के प्लास्टिक की बॉटल में आता है जो कि 30 एम एल का बॉटल होता है जिसकी प्राइस बासठ रुपये पड़ता है। चलिए अब जानते हैं इसके ढेर सारे फ़ायदे के बारे में। देखिए, अगर आपके बच्चे को पेट में कोई इन्फेक्शन होने की वजह से आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा दस्त आती है तो उन कंडीशन में आप इस Oflodoc M Suspension को दे सकते हैं। कई बार क्या होता है कि बच्चों को उल्टा सीधा खाने की वजह से उनका डाइजेशन सही तरीके से नहीं हो पाता, उसके बाद बच्चे बहुत ही पतली दस्त करने लगते हैं जिससे उन्हें काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बच्चे धीरे-धीरे कमज़ोर हो जाते हैं, साथ में ना ही उन्हें कुछ खाने पीने का मन भी करता है। और देखिए, अक्सर जब देखा गया है, देखा जाता है कि बच्चों को जब दस्त होता है तो उन्हें गैस की भी समस्या देखने को मिलती है। तो ये जो Oflodoc M Suspension है ये दस्त से छुटकारा दिलाता ही है, साथ में बच्चों को गैस भी बनने नहीं देता, क्योंकि इसमें देखिए Simethicone 10 mg डाला गया है जो कि गैस की समस्याओं को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। और भी जगह इसका यूज है, जैसे कि मान लीजिए कि बच्चों को खूनी पेचिश की शिकायत है, उन कंडीशन में भी Oflodoc M Suspension को हम दे सकते हैं। या फिर बच्चों को सफ़ेद पेचिश पड़ा हो, जैसे कि लच्छा लच्छा करते हैं, गाढ़ा गाढ़ा सफ़ेद सफ़ेद सा रहता है, उन कंडीशन में भी Oflodoc M Suspension को दे सकते हैं। या बच्चे बिल्कुल पानी की तरह लैटरिन कर रहे हैं तब भी हम Oflodoc M Suspension को दे सकते हैं। या बच्चों की लैटरिन हरी हरी होती है, बिल्कुल पानी की तरह फटा फटा, उन कंडीशन में भी Oflodoc M Suspension को दे सकते हैं। ये और भी जगह इसका यूज है, जैसे कि स्किन से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो उन कंडीशन में भी इसका यूज़ किया जाता है। या फिर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की समस्या है, यानी कि मूत्र संक्रमण की समस्या है, उन कंडीशन में भी Oflodoc M Suspension को दिया जाता है। यानी कि यह बहुत ही बेहतरीन दस्त की दवा है। यहीं इसके कंपोजिशन पे गौर करें तो देखिए इसमें Ofloxacin 50 mg मिला हुआ है। दूसरा जो साल्ट है मेट्रोनिडाजोल, इसमें 120 mg मिला हुआ है। तीसरा जो साल्ट है Simethicone, जो कि दस एम जी मिला हुआ है, यानी कि ये दस्त से छुटकारा दिलाता ही है, साथ में बच्चों को भयंकर गैस से भी बचाता है। अक्सर बच्चों को जब दस्त होता है तो उनके पेट में मरोड़ और गैस भी काफ़ी ज़्यादा बनती है, तो उन कंडीशन में अगर हम Oflodoc-M Suspension को देते हैं तो इन तरह की सारी समस्याओं से बच्चे बच जाते हैं। चलिए अब हम जान लेते हैं इसके डोज़ के बारे में। तो इसका जो डोज़ है, अगर मान लीजिए कि तीन साल का बच्चा है तो उसे हम फाइव एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। Side Effect की बात करें तो इसका कुछ खास Side Effect नहीं है, बट इसमें डाले गए इंग्रेडिएंट्स से अगर आपके बच्चे को एलर्जी है तो इसको ना दें। इसके देने से बच्चों का मुंह का टेस्ट ख़राब हो जाना या चक्कर आना या पेट का भारीपन सा लगना या लाल लाल चकत्ते उभर आना या खुजलाहट होना, तो इस तरह के कॉमन Side Effect होते हैं जो कि सभी बच्चों को नहीं होता। तो ये था Oflodoc-M Suspension के बारे में सब कुछ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो इस सिरप को लेकर तो प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में आके।